हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक कैसे हैं आप सब आई होप सब ठीक होंगे आज हम लोग जाने वाले हैं सोंगाई पार्क एंड ओक्योंजी पॉंड सहर के बाहर यह चारो तरफ मांटेन से घिरा हुआ बहुत ही सांथ और सुन्दर जगह है यहाँ पे लेक व्यू और मांटेन द अगर अगर बस से जाते हैं तो यह काफी समय ले लेता है यह वहां तक पहुछने के लिए दो गंटे लगाता है तो यहां से आप टैक्सी में जाएं तो वह ज़ाला अच्छा ऑप्सन होगा टैक्सी में जाने पर आपको यह दस में पहुचा देगा और कोस्ट भी बड़ करना है जब आपस से जाते हैं तो आपको थोड़ी दूर चल कर जाना पड़ेगा और ये बस पार्थ की दूसरी तरफ आपको उतारता है अगर आप हाइकिंग के सौकीन है तो ये साइड भी आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा यहां पे आप नीचे सुरुवात में जब बाल दिएकेगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अजヤा जाँ पर फिला के एली हो जाँ नाँ के वड़ झा मरे चाँ कि एली हो आब कि एलींद देता हुना है हुआ तो कि एली हो आप एली हो आपती हुआ है झाल झाल आगे जाने पर आपको यहाँ पर लेक व्यू, सस्पेंशन ब्रीज और वाटरफॉल देखने के लिए मिलेगा यहाँ के वाटरफॉल नैचुरल नहीं है, यह मेनमेड है, पर देख के आपको यह बिल्कुल नैचुरल लगेंगे, आपको पता नहीं चलेगा, जैसे के आप देख सकते हैं, और यहाँ से उपर आने पर आपको चारो तरफ माउंटेन का बहुत अच्छा विए मिलेगा, एक तरफ लेक है, और यह तिल्टेट ब्रिज देख सकते हैं, यह ब्रीज एक तरफ के वल एक पिलर में टिका हुगा और दूसरे तरफ माउंटेन पे बीच पे कोई सपोर्ट नहीं है, तो अगर आप इस पर जोर से चलते हैं या गूते हैं तो यह ब्रीज थोड़ा हिलने लगता है, तो यह थोड़ा स्कैरी है, नीचे भी देखेंगे तो आपको इसमें डर लेगा, पर उस पे जाने पे बहुत ही सुन्दर व्यू है वहां से, और उसके बाद जब आप माउंटेन पे जाने लगेंगे, तो आपको उपर जाने के लिए बहुत सार रास्ता दिखेंगे, झाले बहुत सारी है कर दो खूरा ज़ी अंगाना है झाल झाल दिश्रे पूल ऐंगे जाने पर आपको अलग जगर जाने के लिए अलग अलगaky रास्ते लिए जो टैंपल और वियू पॉइंट और दूसरी तरपेसे पार्क तक लेकर वियुआ हैं तक जाने के लिए दोनों तरब से रस्ते की वख वी बना हुआ और दो कि आगे जाने के बाद आपको बोड दीखें और च Lessbaked इसाफ टैमपल जाने के लिए करसे समय धना जाते हैं देख सकते हैं उपर से जागे बहुत अच्छा भी हो गा की जाए तो आप यहां से घूमके फिर सीधा तACE तक जा सकते हैं अगर आप यहां पर जाते हैं तो आप कम से कम दिन की तीन बजे यहां पर पहुंच आईए तब ही आप पूरी तर अच्छे से गूम पाएंगे क्योंकि यह लेक के दूसरी साइड आपको घूमने के लिए हाइक करने के लिए उपर तक मंदिर तक जाके देखने के लिए दो तीन घंटे लग जाएंगे और फिर आप पार्क में जाएंगे तो पार्क में कम से कम 6 बजे तो आप बिना लाइट और 6 बजे तक आप लाइटिंग स्टार्ट हो जाती है तो लाइट तो नों के साथ आप वहां का व्यू ले पाएंगे और दोनों कंदिशन में आप वहां पर गूम पाएंगे जब आप आगे चलते जाते हैं तो ये बीच बीच में रूपकर थोड़ा यह बार के यहां पर जाने वाले सबसे जाने वाले जाने वाले जोगों में से एक है और यहां पर आपको सोंगाई, क्लाउड ब्रीज, फोर अब्सर्वेटरी, गूल्ड केव, गूल्ड केव, म्यूजिक फॉंटेंज, आर्टिफिसियल आइलेंड, फन्रेस प्लेसेज और सोंगाई प्लाजा यह सब चीजें आपको यहां पर देखने के ल दिखेगा और इसमें भी सामका टाइम लाइटिंग होती है, यहां पर भी आप रुक के थोड़ी दिर रेस्ट कर सकते हैं, यहां से भी ले सकते हैं, यहां पर भी पिक वगरा लेने के लिए जगह बनी हुई है, और विंड वील के अंदर एक छोटा सा म्यूजियम बना हु यहां पर देख सकते हैं, थोड़ी दिर यहां पर रुख सकते हैं, कर अंदर और विंड Lindsay, झाल को सवा हुआ है, यहां ओरेंगो, जोड़ीं आप्स अंदरrainर शोटत झाल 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 आगे जाने पर आपको झाल यहां पर झाल यहां पर जाके वहां से व्यू ले सकते हैं और यहां पर जो माउंटेन और लेक का जो आपको मिलेगा वह बहुत ही अमेजिंग होता है झाल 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 जब आप आगी जाते जाएंगे पार्क में तो आपको हाट वाक पे जॉइन जाएंट वाटर वील गोजेबो और सौंग सी हूं जो की एक बहुत अच्छे कॉमेडियन थे उनका स्टैचू देखने के लिए मिलेगा और साम और रात के टाइम पे यह हाट वाक पे बने में हैं जहां पर पिक्स ले सकते हैं यहां पर बहुत सारी चीजों के रियूस को भी दिखाया गया है ऐख्रफ़ को साहते हैं जो है कर दो एअ लोड़राज हैं जहां झाजने की एमस्वाल मेंद़ सेयं हैं हुआ इंद एक्डिखर हैं जहां से खुय झार आब साव़रेदयम자 सा suggestion यह देख सकते हैं यह इनके रियूस प्रोजेक्ट से यहां पर लिखा हुआ भी है अप्रेड़ेट रिसाइक्लिंग और इस पार्क में ज्यादा तर लोग इस्प्रिंग के टाइम पर फ्रावर्स देखने के लिए आते हैं क्योंकि यहां पर बहुत सारे फ्रावर्स बहुत स और ठंडी के टाइम पर यहां पर फ्रोजन वाटर फॉल देखने के लिए मिलता है तो कुल मिला कि यह ऐसी जगह है कि आप साल में किसी भी टाइम यहां पर आएंगे तो यह खुबसूरत ही लगेगा कि आप साल में आप सुभड़रास कि तारे बिए यहां पर बालाई है कि आप सेलिंगे टन, बालाई कुल में पर गजजरम पर दो मिलता है तो पर जाते हैं आप साल मुल दे चाना दोरी यहां पर दो क्रापकर कोवपरार thrillingck टारा विए Another protocol मुए. जह हैं आप साल मुलिए अ यह गोल्ड लाइट जैसा बना हुए है इस पे लाइट चलता हो और यह पिख लेने के लिए बनाए है इस पे बैठ के आप पिख ले सकते हैं यह बहुत सार जगह पर आपको दीखेगा और यहां पे भी कुछ रिसाइकलिंग प्रोजेक्ट बने हुए है प्रोजेक्ट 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 बनाए है प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट मेंढ चलता है अब प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट च्सी अडेट excited जबगMom झालनोग जड़ मेंढ इस उल्स 10 त, उलिएक्ट बनाए है अरे वाश्राम मामे और टपको झाल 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 ते जाने पर आपको पार्किंग दिखेगा और वहां पर कुछ कुछ चीजीन स्नैक्स वोटर बगएर आप को मिल जाएंगी और यहां से फिर पार्क से बाहर जाने का रास्ता भी आपको मिल जाएगा तो फ्रेंड्स यह था सूंगाई पार्क और आई होप आप सबको यह बहुत अच्छा लगा होगा पसंद आया होगा तो जब भी आप द्योगो आते हैं तो आप यहां सकते हैं यहां के गुम सकते हैं आपको आके यह जगा अच्छी लगेगी आपको यह प्लेस और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और सेर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक्यू हुआ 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 है हुआ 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 है बाइ बाइ फ्रेंड्स मिलते है नेक्स रुडियो में हुआ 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 ह